हेलो स्टूडेंट्स <clears throat> welcome बच्चों। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि प्रीवियस लेक्चर में हमने ऑर्गेनिक स्टार्ट किया और ऑर्गेनिक में हमने क्या देखा कि ऑर्गेनिक CHEMISTRY में हमने पढ़ा कि ये वो CHEMISTRY है जिसमें हम स्टडी करते हैं किसकी, हाइड्रोकार्बन्स की। मींस कार्बन और हाइड्रोजन के जो कंपाउंड थे उनकी जो स्टडी की थी हमने, उनको कहा था हाइड्रोकार्बन। अब हाइड्रोकार्बन में हमने क्या देखा कि तीन टाइप्स के हाइड्रोकार्बन हमने पढ़े, that was alkane A N E, दूसरा था एल्काइन और सॉरी एल्कीन, और तीसरा था एल्काइन। ये तीन हाइड्रोकार्बन पढ़े थे। और इसमें हमने क्या पढ़ा कि अल्केन में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड होता है। जैसे सी एच फोर हमने सिंपल एग्जांपल ली थी इसमें कि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिंगल बॉन्ड बन रहा था, तो इनको हमने क्या कहा था, अल्केन। मीन्स अल्केन में सिंगल बॉन्ड याद रखना है। फिर हमने पढ़ा एल्कीन। एल्कीन में हमने क्या पढ़ा था कि एल्कीन में डबल बॉन्ड होता है, किसके बीच में, कार्बन और कार्बन के बीच में। जैसे सिंपल एग्जांपल हमने क्या पढ़ी थी इसकी, अगर आप अपने नोट को देखेंगे C two H four, carbon और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड था और चार हाइड्रोजन थे। बताया था कि कार्बन को चार बॉन्ड बनाने होते हैं। स्टेप बाय स्टेप समझेंगे तभी ऑर्गेनिक समझ आएगी। तीसरा हमने पढ़ा था ट्रिपल बॉन्ड, जिसमें जिनको हमने क्या कहा था कि ऐसे हाइड्रोकार्बन है जिनमें ट्रिपल बॉन्ड है तो हम उनको वाई एन ई एंड पे लिखते हैं, एल्काइन। और इसमें सबसे सिंपल एग्जांपल हमने क्या की थी, सी टू एच टू। ये सबसे सिंपल एग्जांपल की थी कि कार्बन दो होते हैं और हाइड्रोजन भी दो होते हैं, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी चार होती है, चार बॉन्ड बनाने होते हैं। ये हमने पढ़ा एल्केन, एल्कीन और एल्काइन, इतना हमने पढ़ा। एल्केन में सिंगल बॉन्ड, एल्कीन में डबल बॉन्ड और एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड। सिर्फ इतना ही नहीं याद रखना है, आपको ये देखना है कि कार्बन के सिंपलेस्ट कंपाउंड वो कैसे कैसे बना सकता है, क्योंकि कार्बन चार बॉन्ड बनाता है। प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया। अब बात यहाँ पे कार्बन की ही हो रही है, ऑर्गेनिक CHEMISTRY है तो कार्बन की ही बात होगी। तो क्या पढ़ा हमने कि एल्केन में कौन सा बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड। एल्कीन में कौन सा बॉन्ड होता है, डबल बॉन्ड। और एल्काइन में कौन सा बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड।
ठीक है, याद रखना है कि एल्केन में जो हाइब्रिडाइजेशन होती है, आपने इनऑर्गेनिक में जब हमने हाइब्रिडाइजेशन पढ़ा तो मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे सिंगल बॉन्ड बनता है वहाँ पे जो हाइब्रिडाइजेशन होती है वो एस पी थ्री होती है। एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होगी एल्केन में। एल्कीन में जो हाइब्रिडाइजेशन होगी वो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होगी और एल्काइन में जो हाइब्रिडाइजेशन होगी वो एस पी हाइब्रिडाइजेशन होगी। ये आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट आपको क्या याद रखना है कि हाइब्रिडाइजेशन का तो हमें पता चल गया। अब सिंगल बॉन्ड मीन्स कार्बन, हम एक सिंपल कंपाउंड लेते हैं एल्केन में, जैसे सी टू एच कितने होंगे अगर हम एल्केन में देखें, सी ये हो गए दो, सी टू हो गए, एच कितने हो सकते हैं, कार्बन चार बना सकता है, एक बना लिया, तीन हाइड्रोजन और जुड़ सकते हैं, एक दो और तीन, तीन हाइड्रोजन इस कार्बन के साथ, एक ये चौथा बन गया। ऐसे ही ये कार्बन एक इसने बना लिया ये वाला कार्बन के साथ, ये दूसरा, तीसरा और ये चौथा। तो अल्केन में सबसे सिंपल क्या है, कार्बन और कार्बन में सिंगल बॉन्ड है और हाइड्रोजन कितने हैं सिंपलेस्ट में, तीन और तीन छः, सी टू एच सिक्स। अब याद रखना है कि यहाँ पे ये कार्बन भी S P three hybridization show कर रहा है क्योंकि ये भी सिंगल बॉन्ड बना रहा है, और ये वाला कार्बन भी S P three hybridization show कर रहा है। और ये वाला जो बॉन्ड होता है सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड हमेशा सिग्मा बॉन्ड होता है। अब अगर आपने हाइब्रिडाइजेशन पढ़ी होगी तो ही आपको समझ आएगा सिंगल बॉन्ड हमेशा कौन सा होता है, सिग्मा बॉन्ड होता है। सिग्मा बॉन्ड बनता कैसे है, हमने हाइब्रिडाइजेशन में पढ़ा एंड टू एंड ओवरलैपिंग से। तो ये सिग्मा बॉन्ड है। सिंगल बॉन्ड जो एल्केन में होगा वो याद रखना है कि ये सिग्मा बॉन्ड है, और सिग्मा बॉन्ड सब ये स्ट्रांग बॉन्ड होता है। ये माइंड में आपको सारी चीज़ें याद रखनी है कि जब भी कहीं आप सिंगल बॉन्ड देखो तो आपको क्या सबसे पहला बॉन्ड कौन सा बनेगा, सिंगल होगा तभी डबल बनेगा तभी ट्रिपल बनेगा। तो सिंगल जो बॉन्ड होगा सबसे पहले जो बॉन्ड बनता है किसी भी कंपाउंड में वो सिग्मा बॉन्ड बनता है, और सिग्मा बॉन्ड क्या होता है, स्ट्रांग बॉन्ड बनता है। ये अल्केन की बात की हमने, ये बात की हमने अल्केन की, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अल्केन में सबसे simplest molecule C two H six और इसमें हाइब्रिडाइजेशन दोनों कार्बन एस पी थ्री और सिंगल बॉन्ड जो होता है वो सिग्मा बॉन्ड है और स्ट्रांग बॉन्ड होता है। अब इसी तरह हम एल्कीन्स की बात करें अगर, तो एल्कीन में बच्चे क्या बताया आपको कि कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है। अब ये वाला कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है, दो इसने बना लिए, हाइड्रोजन और कितने जुड़ सकते हैं, एक और एक दो, दो हाइड्रोजन। ऐसे ही ये वाला कार्बन इसके साथ भी दो हाइड्रोजन जुड़ेंगे, क्योंकि दो दो ये ऑलरेडी बना चुके हैं। तो कितने हो गए? ये कार्बन चार बॉन्ड बना रहा है, एक दो तीन और चार। ऐसे ही ये वाला कार्बन, ये दो डबल बॉन्ड, एक हाइड्रोजन के साथ, एक ये वाला चार बॉन्ड बना रहा है। तो एल्कीन में सबसे सिंपलेस्ट कौन सा है? सी टू एच फोर। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि यहाँ पे डबल बॉन्ड आपको दिख रहा है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि डबल बॉन्ड बनने से पहले सबसे पहले कौन सा बॉन्ड बनता है? सिंगल बॉन्ड, तभी जाके डबल बॉन्ड बनेगा। तो सिंगल जो बॉन्ड है मीन्स ये सिग्मा बॉन्ड है। एल्कीन्स, एल्केन्स में क्या था? सिर्फ सिग्मा बॉन्ड, लेकिन यहाँ पहले सिग्मा बॉन्ड बना और जिन इलेक्ट्रॉन से बना उनको हमने कहा सिग्मा इलेक्ट्रॉन, और जो बॉन्ड बना उसे क्या कहा? सिग्मा बॉन्ड। वो सिग्मा बॉन्ड स्ट्रांग बॉन्ड है, इसको सिग्मा है, ये सिग्मा लिखते हैं हम, ये सिग्मा। और ये वाला जो फिर दूसरा बना सिग्मा के बाद जो हमने डबल बॉन्ड कहा जिसको, इसको हम कहते हैं पाई बॉन्ड। और पाई बॉन्ड किससे बनता है? पाई इलेक्ट्रॉन से। एक हो गया sigma bond, means double bond में एक सिग्मा है, दूसरा पाई बॉन्ड है। और सिग्मा और पाई बॉन्ड में से देखें तो सिग्मा बॉन्ड स्ट्रांग है, पहले ही मैंने बताया, लेकिन पाई बॉन्ड जो है ये वीक बॉन्ड होता है as compare to sigma bond. ये सारी चीज़ें आपको आएंगी तभी आपको ऑर्गेनिक आएगी, अदरवाइज़ आप इसमें से एक चीज़ भी स्किप करोगे तो आपको ऑर्गेनिक आने वाली नहीं है। ये सिंपल हमने एल्केन की बात की कि एल्केन में सिर्फ सिंगल बॉन्ड था तो हमने कहा सिग्मा, यहाँ पे दो हैं, एक सिग्मा और एक पाई हो गया। हाइब्रिडाइजेशन बताया मैंने आपको कि यहाँ पे जब भी डबल बॉन्ड बनता है तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होती है, सीधा माइंड में याद रखना है। अगर आपने ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में हाइब्रिडाइजेशन पढ़ी है तो जब आप इसकी हाइब्रिडाइजेशन निकालोगे दोनों कार्बन की तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन ही है दोनों में, सीधा याद रखना है। तीसरी बात हुई किसकी? एल्काइन की। एल्काइन मीन्स कार्बन और कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड। अब कार्बन ने ये तीन बॉन्ड बना लिए, ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल हो गया तीन, तो कितने हाइड्रोजन जुड़ सकते हैं? अब इसने तीन तो बना लिए, एक हाइड्रोजन और जुड़ सकता है। सिमिलरली दूसरा कार्बन, इसने भी तीन बना लिए ये म्यूचुअल शेयरिंग से, एक, एक ही और जुड़ सकता है, क्योंकि टोटल चार ही बॉन्ड बना सकता है। तो यहाँ पे सबसे सिंपलेस्ट एल्काइन कौन सा हुआ? सी टू एच फोर। और यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन दोनों कार्बन, ये भी एस पी हाइब्रिडाइजेशन, ये भी एस पी हाइब्रिडाइजेशन शो करेगा। मीन्स एल्काइंस में, एल्केन्स में एस पी थ्री, एल्कीन्स में एस पी टू और यहाँ पे सिर्फ एस पी हाइब्रिडाइजेशन। वहाँ हमने क्या पढ़ा कि अब देखो ट्रिपल बॉन्ड आ गया यहाँ पे एल्काइन में, तो सबसे पहले क्या हुआ, सिंगल बॉन्ड बनेगा तभी जाके डबल बनेगा, फिर ट्रिपल बनेगा। सिंगल मीन्स सबसे पहले कौन सा बॉन्ड बनता है? Sigma bond.
अब बच के पीछे दो, ठीक है। फिर हमने क्या पढ़ा एल्कीन्स में कि जो डबल बॉन्ड बनता है इसको हम पाई बॉन्ड कहते हैं। अब जो तीसरे वाला भी है इसको भी हम पाई बॉन्ड कहते हैं, याद रखना। तो मीन्स सिंगल बॉन्ड एक सिग्मा दो पाई। I hope आपको ये चीज़ें समझ आ गई होंगी और याद रखनी है। तो इन शॉर्ट अगर हम कंक्लूड करें तो एल्केन में क्या पढ़ा हमने, सिंगल बॉन्ड होता है, एल्कीन्स में डबल बॉन्ड, एल्काइंस में ट्रिपल बॉन्ड। एल्केन्स में ये कौन सा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड। एल्कीन्स में एक सिग्मा है, दूसरा कौन सा है ये पाई बॉन्ड। एल्काइंस में एक सिग्मा है, ये दोनों क्या हैं, पाई, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। एल्केन्स में एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन, यहाँ पे एस पी टू और यहाँ पे एस पी, ठीक है। और तीसरी चीज़ कि सिग्मा बॉन्ड स्ट्रांग बॉन्ड होता है और पाई बॉन्ड वीक बॉन्ड होता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब याद रखना है कि जहाँ पे अब देखो एल्केन्स में सिंगल है, एल्कीन्स में डबल और एल्काइंस में ट्रिपल। तो एल्केन में तो सिर्फ सिग्मा बॉन्ड है, लेकिन एल्कीन्स में पाई है और एल्काइंस में भी पाई, बल्कि एक के बजाय दो हैं, ठीक है। तो याद रखना है जिनमें पाई बॉन्ड होता है, जैसे एल्कीन्स में और एल्काइंस में, इन दोनों कंपाउंड्स को, जो भी कोई कंपाउंड्स होंगे एल्कीन्स और एल्काइंस के, उनको हम कहेंगे अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स, अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स, ठीक है। और जो एल्केन वाला होगा उससे हम कहेंगे सैचुरेटेड कंपाउंड, सिंगल बॉन्ड वाला। ये चीज़ आपको याद रखनी। दूसरा नेक्स्ट जो ये इस जो मैंने अभी आपको सब कुछ बताया, ये यहाँ पे इतने से पॉइंट, इतनी सी चीज़ का मैंने आपको एक्सप्लेन करके बताया। आगे है फंक्शनल ग्रुप के एक कंपाउंड के साथ ये सारी चीज़ें आप स्टेप समझोगे तभी पता चलेगा। फंक्शनल ग्रुप क्या होता है। फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे आप जब डेफिनेशन पढ़ोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि कोई एलिमेंट या एटम या एक से ज़्यादा एलिमेंट या एटम जो किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ जुड़े हों। अब ऑर्गेनिक कंपाउंड आपको याद रखना है कौन सा कंपाउंड, अभी पढ़ा हमने हाइड्रोकार्बन, कि जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन हो। मीन्स कार्बन और हाइड्रोजन के कंपाउंड के साथ कोई दूसरा चीज़ जुड़ी हो जो साथ में, उसको हम कहेंगे वो उसका फंक्शनल ग्रुप है जो उसके साथ अटैच है। और यही फंक्शनल ग्रुप हमें उस ऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में बताता है। याद रखना है, जैसे एक आइडेंटिटी कार्ड होता है पर्सन का, वो उसका आइडेंटिटी होता है, ऐसे ही एक फंक्शनल ग्रुप एक हाइड्रोकार्बन के मीन्स ऑर्गेनिक कंपाउंड की आइडेंटिटी है। वो बताता है कि ये कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसको हम क्या कहेंगे और इसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं।
सब कुछ डिसाइड इसका फंक्शनल ग्रुप करेगा। अब हर एक चीज़ के फंक्शनल ग्रुप जो हैं अलग अलग फंक्शनल ग्रुप हैं। जैसे मान लो अगर किसी चीज़ के साथ और हाइड्रोकार्बन के साथ ओ एच ग्रुप अटैच है, ओ एच ग्रुप अटैच, तो हम उसको देखते ही उसका नाम कहेंगे कि ये अल्कोहल है। कोई भी हाइड्रोकार्बन जहाँ पे आप ओ एच ग्रुप देखोगे किसी भी हाइड्रोकार्बन के साथ, तो हम कहेंगे ओ एच इसका फंक्शनल ग्रुप है, एफ जी शॉर्ट में लिख रहा हूँ, और इस ओ एच से पता चलेगा कि ये इसका, ये हाइड्रोकार्बन जो है अल्कोहल है। तो ये इसकी आइडेंटिटी शो कर रहा है। मान लो हम एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे carbon C H four, carbon कितने बॉन्ड बना सकता है? चार, चार हाइड्रोजन। लेकिन अगर कार्बन के साथ ओ एच हम अटैच करते हैं तो फिर हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे? तीन। हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे? तीन, क्योंकि कार्बन को बॉन्ड ही कितने बनाने हैं? चार। यहाँ पे तो वो चार हाइड्रोजन के साथ बना रहा है, लेकिन यहाँ पे वो तीन बनाएगा, चौथा वो बनाएगा ओ एच के साथ। अब ये भी एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है हाइड्रोकार्बन, और ये भी एक हाइड्रोकार्बन ऑर्गेनिक कंपाउंड है। डिफरेंस सिर्फ इतना है कि इसके साथ कोई फंक्शन ग्रुप नहीं है, लेकिन इसके साथ ओ एच अटैच है जो कि एक फंक्शन ग्रुप है। जो ये हमें इससे ये पता चल रहा है कि ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, क्योंकि बट इसके साथ कोई फंक्शन ग्रुप नहीं है। लेकिन यहाँ पे functional group O H attach हो गया, ये भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है, लेकिन हाइड्रोजन कितने हो गए? तीन। लेकिन ये कौन सा हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन या ऑर्गेनिक कंपाउंड है? ये ओ एच इसका फंक्शनल ग्रुप बता रहा है। और ये फंक्शनल ग्रुप क्या बताया मैंने कि जिसके साथ ओ एच अटैच है उसको हम क्या कहेंगे कि वो ऑर्गेनिक कंपाउंड अल्कोहल है। सिमिलरली आप सब आगे पढ़ते जाओगे, ऐसे ही एक फंक्शनल ग्रुप है सी ओ ओ एच, ठीक है ना। जैसे ओ एच से हमें पता चला कि वो एक फंक्शनल ग्रुप है जिससे हमें पता चला अल्कोहल। अगर किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ सी ओ एच अटैच है तो हम कहेंगे कि ये वाला जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो कार्बोक्सिलिक एसिड है। इसको हम बहुत, ये फंक्शन ग्रुप है जिसको हम कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी कहते हैं। ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप किसी भी कंपाउंड के साथ अटैच होगा तो हम उसको कहेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड है ये। जैसे सी एच फोर सबसे सिंपल हाइड्रोकार्बन, कार्बन चार बॉन्ड बना रहा है हाइड्रोजन के साथ, सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड है, हाइड्रोकार्बन है, हमें पता नहीं है कि ये क्या है। अब देखो अगर हम इसके साथ सी एच थ्री करते हैं, तीन हाइड्रोजन के साथ और चौथा सी ओ ओ एच के साथ जुड़ गया, चौथा बॉन्ड इसने इसके साथ बना लिया। अब कार्बन बना ही चार सकता है तो यहाँ पे चारों हाइड्रोजन है, लेकिन अब चौथ यहाँ पे तीन हाइड्रोजन, चौथा सी ओ एच से।
तो हमने जैसे सी आई थ्री के साथ ओ एच था तो हमने कहा एल्कोहल, यहाँ पे सी ओ एच है तो हम कहेंगे ये कार्बोक्सिलिक एसिड है। तो ऐसी, ऐसे ग्रुप्स आप सब ये देखोगे आगे सब यूज़ होंगे, लेकिन फिर आपको पता भी चल जाएगा। लेकिन अभी आपको सिंपल याद रखना है कि जो जहाँ पे अटैच होते हैं किसी हाइड्रोकार्बन के साथ वो उसकी आइडेंटिटी बताता है और वो उसके फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं। ठीक है, ऐसे ही यहाँ पे आप देखोगे कि किसी भी हाइड्रो अगर हाइड्रोकार्बन ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ hydroxyl group means O H attach होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, याद रखना है एल्कोहल। ये आपको यहाँ से याद रखना है, यहाँ पे दिया हुआ नहीं है। अगर हाँ दिया हुआ है हाइड्रोक्सिल ग्रुप ओ एच का नहीं दिया हुआ, वो एल्कोहल का होगा। ठीक है, ओ एच ये याद रखना, जहाँ भी ओ एच है एल्कोहल। दूसरा अगर सी एच ओ ग्रुप होगा, जैसे ओ एच है, अगर सी एच ओ तो हम उसको कहेंगे एल्डिहाइड। अगर सी ओ ओ एच होगा तो हम उसको क्या कहेंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड। ऐसे बहुत सारे हैं जो आप सब जानोगे। एन एच टू है तो उसको हम एमाइन कहेंगे कि ये फंक्शनल ग्रुप जो है ये एमाइड है, तो हम कहेंगे ये ऑर्गेनिक कंपाउंड एमाइन है। तो अभी आपको सिंपल इतना याद रखना है, ये सारी चीज़ें आपको फंक्शनल ग्रुप सब याद हो जाएंगे एक एक करके जब हम पढ़ेंगे। अभी आपको इतना याद रखना है कि जो अटैच होते हैं वो उसके फंक्शनल ग्रुप होते हैं और उसकी आइडेंटिटी बताते हैं। और तो याद रखना है कि कार्बन जब भी बॉन्ड बनाएगा चार ही बनाएगा, बार बार मैं कह रहा हूँ। तो एक जब फंक्शनल ग्रुप के साथ किसी भी के साथ अटैच हो गया तो बाकी इसके साथ हाइड्रोकार्बन है तो हाइड्रोजन अटैच होंगे, ये चीज़ याद रखनी। बाकी नेक्स्ट देखेंगे। Thank you.